Everyone, welcome to bpsc Adda. BPSC Adda पर आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संगठन का, जिसका नाम है इस्लामिक सहयोग संगठन अर्थात ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्री। यह टॉपिक हाल ही में चर्चा में था क्योंकि जब इजराइल फिलिस्तीन कन्फ्लिक्ट चल रहा था तो गाजा पट्टी से जब हमला हुआ इजराइल पर और उसके बाद इजराइल के द्वारा रिटेलिएशन में एयर स्ट्राइक एंड अन्य एक्शन जब लिए गए, उसका विरोध करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्री का अचानक मीटिंग बुलाना और उसका विरोध करना न्यूज में था। तो यह टॉपिक जो है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो इसको हम देखते हैं कि कौन-कौन इसके सदस्य हैं, क्या भारत भी इसका सदस्य है या नहीं है, इसके उद्देश्य क्या हैं और कौन-कौन इसके सदस्य बन सकते हैं। इन सभी बिंदुओं पर हम एक-एक कर चर्चा करेंगे इस पूरे वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का सेशन। देखिए, OIC का फुल फॉर्म सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए। OIC का होता है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन, ठीक है। और एक वर्ड लिखा हुआ है the collective voice of Muslim world, ठीक है। क्या लिखा हुआ है? The collective voice of Muslim world. तो इसी से आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन जो होता है वो क्या है, एक सामूहिक रूप से जो इतने भी मुस्लिम समुदाय अर्थात जितने भी मुस्लिम कंट्री हैं उनके आवाज़ उठाने का एक मंच है, एक प्लेटफॉर्म है, राइट। इस्लामिक सहयोग संगठन एक अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी अर्थात इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी स्थापना 25 सितंबर 1969 को रबात में हुए शिखर सम्मेलन में हुई थी। कब हुई थी इसकी स्थापना? 25 सितंबर 1969 को रबात में हुए शिखर सम्मेलन में हुई थी। इस सम्मेलन में वर्तमान में सत्तावन सदस्य हैं, इसमें मुस्लिम बहुल देश शामिल हैं। इस्लामिक सहयोग संगठन का पहले नाम इस्लामिक देशों का संगठन अर्थात ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्री था और बाद में फिर इसको क्या कर दिया गया, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन कर दिया गया। सो कंफ्यूज नहीं होना है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज पहले था और बाद में इसका नाम बदलकर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन कर दिया गया। इसका मुख्यालय सऊदी अरब के जिद्दा में स्थित है। तो ये भी आपको याद रखना है कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्री का मुख्यालय कहाँ पर है, सऊदी अरब के जिद्दा में है। और स्थापना कब हुआ था? 25 सितंबर 1969 को रबात में जब शिखर सम्मेलन हुआ था वहीं इसकी स्थापना हुआ था। वर्तमान में इसके कितने सदस्य हैं? तो सत्तावन सदस्य हैं। पाकिस्तान इसके संस्थापक सदस्यों में शामिल है।
संयुक्त राष्ट्र के बाद यह दूसरा सबसे अंतर सरकारी संगठन है, अर्थात यूनाइटेड नेशन के बाद यह दूसरा सबसे इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आपको जानना। इस्लामिक सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन का आयोजन प्रत्येक तीन वर्ष के बाद किया जाता है। जो इसके शिखर सम्मेलन होते हैं प्रत्येक तीन वर्ष के बाद इसका शिखर सम्मेलन किया जाता है। लेकिन बीच-बीच में जब कुछ ऐसा इशू आ जाता है, लाइक इजराइल और फ़िलिस्तीन का जब इशू आया तो अचानक में इसका इमरजेंसी जो मीटिंग है वो बुलाया जाता है और ये विरोध प्रदर्शन करता है। बेसिकली अगर कोई भी देश इस्लामिक कंट्री के विरुद्ध कोई एक्शन लेता है तो उसके विरुद्ध यह ऑर्गेनाइजेशन अपना आवाज़ एकजुटता के साथ प्रकट करता है। इस संगठन को दुनिया भर की मुस्लिमों की सामूहिक आवाज़ भी कहा जाता है। तो ये चीज़ मैंने पहले भी डिस्कस कर लिया था। This is the this organisation is the collective voice of Muslim countries, right. यह संगठन अपने सदस्य देशों में आर्थिक, सांस्कृतिक, सामाजिक एवं वैज्ञानिक सहयोग को बढ़ाता है। आर्थिक, सांस्कृतिक और सामाजिक एवं वैज्ञानिक सहयोग को बढ़ाता है। अगर हम इसके सदस्य देशों की बात करें तो जैसा कि हमने देखा कि 57 कंट्री है, सो आपको 57 कंट्रीज का नाम याद रखने की आवश्यकता नहीं है। इसमें मेन मेन दो चार एटलीस्ट एशियन कंट्रीज जो आपको इंडिया से सटे हैं, like Pakistan, Afghanistan, Iran, Malaysia, Indonesia, फ़िलिस्तीन, ये सब का नाम आपको याद होना चाहिए। तो ये सारे के सारे जो है like Afghanistan, फ़िलिस्तीन, Pakistan, Indonesia, Malaysia, Iran etcetera, ये सारे के सारे इसके संतावन सदस्य सदस्य हैं। और अगर हम ऑब्जर्वर कंट्री की बात करें तो इसमें कुछ ऑब्जर्वर कंट्री हैं। तो टोटल ऑब्जर्वर कंट्री की बात करें तो पांच ऐसे देश हैं जो ऑब्जर्वर कंट्री के जिनको सदस्यता मिली हुई है। वो कौन-कौन है? वो हैं Turkish Republic of Northern Cyprus, उसके बाद Bosnia and Herzegovina, Central African Republic, Russian Federation and Thailand. तो ये आपको याद होना चाहिए कि कौन-कौन से देश जो हैं जिनको ऑब्जर्वर कंट्री का दर्जा दिया गया है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि भारत इसका सदस्य देश नहीं है। ये पॉइंट आपको याद रखना चाहिए कि Bharat organisation of Islamic country का सदस्य देश नहीं है और न ही इसका ऑब्जर्वर देश है। जनरली क्या है कि अगर इसके मोटो में जाइएगा तो यह कहता है कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्री जो है मुस्लिम बहुल देश है, लेकिन विश्व में तीसरे नंबर पर मुस्लिम जो परसेंटाइल के हिसाब से अगर देखिएगा तो भारत में है। इंडोनेशिया, पाकिस्तान और भारत का स्थान आता है, तब भी भारत इसका ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्री का सदस्य नहीं है। हालांकि अफगानिस्तान बार बार यह फोर्स करता है, बार बार यह वोकल है, अर्थात इंडिया को चाहता है अफगानिस्तान कि भारत OIC का सदस्य बने, लेकिन पाकिस्तान के विरोध के बाद बार बार इंडिया सदस्य नहीं बन पाता है। हालांकि अगर हम दूसरे शब्दों में कहें तो भारत ने भी अभी तक कोई ऐसा इंटरेस्ट नहीं दिखाया है जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्री का सदस्य बन सके। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्री में यूएई एवं सऊदी अरब मुख्य देश हैं। जो OIC जो है उसमें यूएई और सऊदी अरब का मुख्य भूमिका है। आप यहाँ देखिए, ये आपको जो ग्रीन कलर से दिख रहे हैं सारे के सारे कंट्री, ये क्या है, मेंबर कंट्री हैं। और जो रेड पोर्शन से आपको दिख रहा होगा रसिया, सेंट्रल अफ्रीकन, तो ये सारे के सारे जो है ये क्या है, ऑब्जर्वर कंट्री है। तो इस मैप के थ्रू आप ट्राई कीजिएगा कुछ कंट्री का नाम याद रखने का। ज़्यादा कंट्री का नाम आपको याद नहीं रखना है क्योंकि 57 it is not possible for anyone to remember 57 countries. हर किसी को याद नहीं हो सकता। अगर कोई व्यक्ति रट लिए तब भी कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि question is not going to be asked like that कि कौन कौन से इसके सदस्य हैं। जनरली क्या होता है कि क्वेश्चन जो होता है कैची क्वेश्चन पूछा जाता है, like India is a member of organisation country और नॉट। तो ये आपको मालूम है कि India is not the member of organisation country. If you look to the map, अगर आप मैप को देखते हैं तो आप देख रहे हैं कि कोई भी ग्रीन पोर्शन जो है इंडिया पे ऊपर नहीं है। So you come to know कि India is not the member of OIC, बस इतना याद रखना है। एंड you know, आपको जानना चाहिए कि ऑर्गेनाइजेशन इस्लामिक कंट्री का ऑब्जर्वर जो सदस्य है वो कौन कौन है। इस्लामिक सहयोग संगठन के अब मुख्य उद्देश्यों की बात करें तो वो इस प्रकार है। इस्लामिक सहयोग संगठन सदस्य देशों का उद्देश्य दुनिया के विभिन्न देशों के लोगों के बीच अंतर्राष्ट्रीय शांति सद्भावना को बढ़ावा देना है। साथ ही दुनिया के मुस्लिम सदस्यों के हितों की रक्षा भी करना है और संरक्षण भी प्रदान करना है। सदस्य देशों के बीच सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक एवं अन्य महत्वपूर्ण क्षेत्रों में इस्लामिक एकजुटता को प्रोत्साहन देना भी है। इस्लामिक सहयोग संगठन का उद्देश्य विश्व के सभी मुसलमानों की गरिमा, स्वतंत्रता और राष्ट्रीय अधिकारों की रक्षा करने के लिए उनके संघर्षों को मजबूती प्रदान करना तथा अन्य सदस्य देशों के बीच तालमेल और सहयोग को प्रोत्साहित करने के लिए एक उपयुक्त वातावरण तैयार करना भी है। सो इसके जो उद्देश्य हैं आपको मालूम होना चाहिए कि क्या-क्या इसके उद्देश्य हैं। अगर हम इस्लामिक सहयोग संगठन के कार्यों की बात करें तो इस्लामिक सहयोग संगठन के कार्य हैं अर्थात जो इसका ऑब्जेक्टिव है, वर्क है, वो क्या है? सदस्य देशों के बीच विवादों और युद्धों को सुलझाना। और इसी पॉइंट को अभी हाल ही में डील करने के लिए जो इसके कार्य हैं उसी को डील करने के लिए अभी हाल ही में एक इमरजेंसी जो मीटिंग बुलाई गई थी, किससे संबंधित था वो? इजराइल और फिलिस्तीन के कॉन्फ्लिक्ट से, राइट। संगठन के उद्देश्यों के खिलाफ जाने पर उसकी सदस्यता निलंबित करना। अगर कोई देश इस ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्री के जो उद्देश्य हैं उसके खिलाफ अगर जाता है तो उसकी सदस्य सदस्यता को निलंबित भी किया जा सकता है। Forty six session of council of foreign minister जब हुआ था तो उस समय सुषमा स्वराज को इनवाइट किया गया था। तो ये भी आपको याद होना चाहिए कि कभी क्या ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्री के किसी मीटिंग में भारत ने हिस्सा लिया तो लिया था। Forty six session of council of foreign minister में सुषमा स्वराज ने हिस्सा लिया था। तो इस टॉपिक से आपको इतना PT plus mains point of view से याद रखना चाहिए और इसके बारे में अगर आप मेंस के लिए और थोड़ी डिटेल भी जानकारी ले सकते हैं। सो आई होप यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के बीच शेयर जरूर कीजिएगा। और एक चीज़ बात और मैं बता दूं कि 67th BPSC और बिहार सीडीपीओ का जो भी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कल से एक scientifically design test series start होने वाला है और वो काफ़ी फ्रूटफुल होने वाला होगा, क्योंकि उसमें सिर्फ हम क्वेश्चनों का संकलन नहीं कर रहे हैं बल्कि डिटेल एक्सप्लेनेशन भी दे रहे हैं, जो कि विद्यार्थियों के लिए काफ़ी यूजफुल होगा, खास करके ऐसे समय में जब लॉकडाउन का समय है और विद्यार्थी ऑफलाइन कोचिंग नहीं पकड़ पा रहे हैं या कोचिंग नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे समय में हमारा जिम्मेदारी बनता है कि हम उनको एक बेहतरीन और अच्छा गुणवत्ता वाला मटेरियल प्रोवाइड करें। तो हमारी कोशिश यही रहेगी कि आपको एक अच्छी गुणवत्ता की टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जाए, सो that आपके जो आगामी 67th BPSC है और बिहार सीडीपीओ का एग्जाम है उसमें आपको सफलता हासिल हो। सो चलिए एंजॉय कीजिए और शेयर कीजिए वीडियो को। Thank you.